हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं राजूराम मिर्डा आप सभी का एक बार फिर से अपने यूट्यूब चैनल राज एजुकेशन हेल्प में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, जो आज का हमारा टॉपिक है टेंस। दोस्तों, टेंस का टॉपिक है आप सबके, जैसे कि रीट भर्ती परीक्षा 2021 है, हाई कोर्ट एलडीसी की परीक्षा होगी, हाई कोर्ट ग्रुप डी का एग्जाम होगा, या इसके अलावा जो SSB DRIVER भर्ती है, इसमें भी बहुत ही महत्वपूर्ण आपके ये टॉपिक रहने वाला है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में सबसे पहले बात करेंगे, जो हमारा ये पहला ही पार्ट है दोस्तों, ये सबसे पहली क्लास है। तो दोस्तों, मैं आपसे सबसे प्रार्थना करता हूं कि आप इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें और स्वयं निर्णय लें, एक बार देखकर ही निर्णय लें कि आगे की क्लास आपको देखनी है या नहीं। दोस्तों, सबसे पहले हम इसके बारे में जो टेंस के संबंध में जितनी भी रूल्स वगैरह है वो देखेंगे और उसके बाद में प्रैक्टिस सेट लेकर आने वाले हैं। दोस्तों, हमारे सामने सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि हम टेंस को पढ़ तो लेते हैं और उसको सीख भी लेते हैं, लेकिन जब एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो वहाँ हमारे सामने समस्या ये आ जाती है कि वहाँ से हमसे उत्तर नहीं निकलता। तो दोस्तों, हमारा मेन बिंदु यही रहेगा कि हम प्रश्नों से उत्तर निकालने की जो प्रैक्टिस होती है, जो ये कला होती है प्रश्न से उत्तर निकालने की, तो दोस्तों उस कला को सीखेंगे। इसके लिए दोस्तों शुरू में हम इस संबंध में जो प्रेजेंट टेंस है इसके संबंध में संपूर्ण जो रूल्स है वो देख लेते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब बिल्कुल करें तथा बेल आइकन उसको भी प्रेस कर दें, ताकि इसके बाद में जो भी वीडियो आएगा उसकी नोटिफिकेशन आपको मोबाइल पर तुरंत मिल सके। तो दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है टेंस। टेंस में दोस्तों सबसे पहला पार्ट हमारा प्रेजेंट टेंस से संबंधित है। आज हम प्रेजेंट टेंस के बारे में संपूर्ण जानकारी जितनी भी होती है ए टू जेड जो रूल्स है वो जानेंगे तथा ये जानेंगे कि इनमें जो अंतर है तथा जो प्रेजेंट टेंस है, टेंस कितने प्रकार के होते हैं, ज़्यादा प्रेजेंट टेंस है वो कितने प्रकार के होते हैं तथा जो उनके उपभाग है इनको किस प्रकार से बांटा गया है, उनमें अंतर क्या है, ये सब दोस्तों इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, आपके सामने एक दिख रहा है, ये आप देख सकते हैं कि लिख रखा है the form of verb which denotes time is called tense. मतलब क्या हुआ, क्रिया के जिस रूप से समय का बोध होता है उसे ही टेंस कहा जाता है। आगे है, सबसे पहले जो टेंस होते हैं, टेंस के दोस्तों तीन प्रकार होते हैं। टेंस के कितने प्रकार होते हैं? तीन प्रकार होते हैं। नंबर एक है प्रेजेंट टेंस, जिसे हम हिंदी में वर्तमान काल कहते हैं। नंबर दो पास्ट टेंस, जिसे हम भूतकाल कहते हैं। नंबर तीन फ्यूचर टेंस, जिसे हम भविष्य काल कहते हैं। दोस्तों, आपने हिंदी में तो जरूर पढ़ा होगा वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। उसी प्रकार अंग्रेजी में भी प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और फ्यूचर टेंस। अब दोस्तों जो प्रत्येक टेंस होता है, प्रत्येक टेंस के चार भाग हैं, आप देख सकते हैं। नंबर एक है जिसे प्रेजेंट सिंपल हो गया, इसके भी चार भाग होंगे। पास्ट टेंस है उसके भी चार भाग होंगे, और फ्यूचर टेंस है उसके भी चार भाग होंगे। ये चार भाग कौन से होते हैं? नंबर एक है इंडेफिनिट टेंस, जिसे हम सिंपल टेंस भी कहते हैं दोस्तों। नंबर दो है कंटिन्यूअस टेंस, जिसे हम प्रोग्रेसिव टेंस भी कहते हैं। नंबर तीन है परफेक्ट टेंस, जिसे हम कंप्लीट टेंस भी कहते हैं। नंबर चार है परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, जिसे हम कंप्लीट प्रोग्रेसिव भी कहते हैं। अब दोस्तों इन एक के एक के बारे में जितनी भी प्रकार की जो जानकारी है मैं आपके सामने रखने वाला हूं। सबसे पहले मैं बता दूं कि इनकी जो फॉर्म यूज की जाती है प्रेजेंट टेंस में, प्रेजेंट टेंस के जो चार भाग हैं, इनमें सबसे पहला है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, जिसे दोस्तों हम हिंदी में साधारण वर्तमान काल भी कह सकते हैं। और दोस्तों आप सबको पता है ये वी वन लिखा हुआ है, इसका मतलब है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। वर्ब आप सबको पता है वर्ब के चार प्रकार होते हैं, first form, second form, third form और फोर्थ जो चौथी फॉर्म होती है वो आईएनजी फॉर्म होती है। तो दोस्तों इसके जो वर्ब की फॉर्म होती है, यहाँ आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म काम में लेनी है, किसमें, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस कहते हैं, जिसे हिंदी में साधारण वर्तमान काल कहते हैं। तो इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस एस या ई एस और वापस या वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या डू और डज, इनका इस्तेमाल हम किसमें कर सकते हैं, साधारण वर्तमान काल में। और दोस्तों मैं आगे बताऊंगा आपको कि एस या ई एस किसके साथ में लगाया जा सकता है या ये क्यों लगाया जाता है, आगे बात करेंगे हम इसके बारे में। नंबर दो है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। सबको पता है इसको क्या कहते हैं हिंदी में, लगातार वर्तमान काल। इसमें इज, एम, आर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी ये आपके मेन वर्ब के रूप में आता है, और जो इज आर एम है ये आपके हेल्पिंग वर्ब के रूप में आता है। तो दोस्तों आपको किसी भी सेंटेंस में अगर इज, एम, आर और प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आपको दिखे तो इसका मतलब है वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होता है। इसके अलावा दोस्तों हम प्रत्येक जो टेंस है उसकी पहचान किस प्रकार होती है कि हम सेंटेंस को देखते कैसे पता लगा सकते हैं कि वह कौन टेंस है, वो किस कौन से टेंस में है, जो सेंटेंस है वो कौन से टेंस में बना हुआ है। तो ये भी आपको मैं ये कला आपको सिखाने वाला हूं। तो दोस्तों इसके लिए आपको थोड़ा समय जरूर देना होगा और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना होगा। आगे देखें तो नंबर तीन है present perfect tense. Present perfect tense इसे दोस्तों हिंदी में कहते हैं पूर्ण वर्तमान काल। इसमें हेल्पिंग वर्ब है हैज और हैव काम में आती है और वर्ब की तीसरी फॉर्म दोस्तों इसमें काम आएगी। आगे बात करें नंबर चार है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, पूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल। इसमें हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैज बीन और हैव बीन, इन दोनों में से एक काम आएगा और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है उसके साथ में आईएनजी फॉर्म में काम में ली जाएगी। अब हम इन सभी के बारे में एक एक करके संपूर्ण जानकारी है वो प्राप्त करते हैं। मैं आपको सबसे पहले बताऊं एग्जांपल देके कि इनमें अंतर कैसे होगा। दोस्तों प्रेजेंट टेंस के एग्जांपल मैंने आपके सामने रखे हैं, तो इसके बाद में रूल पढ़ेंगे, पहले हमें इसके जो एग्जांपल है वो देख लेते हैं। सबसे पहला है दोस्तों प्रेजेंट टेंस में जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है, प्रेजेंट सिंपल के भी चार भाग होते हैं। चार भाग कौन कौन से होते हैं? सबसे पहला होता है दोस्तों एफर्मेटिव सेंटेंस, जो साधारण वाक्य होता है। नंबर दो होता है नेगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक वाक्य कहते हैं। नंबर तीन होता है इंटरोगेटिव सेंटेंस, तो दोस्तों इसे हम प्रश्नवाचक वाक्य भी कह सकते हैं। और नंबर चार है इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। तो इस प्रकार दोस्तों जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है, प्रेजेंट सिंपल, उसको भी वापस चार भागों में बांटा गया है। अभी चार भाग कैसे हो सकते हैं उनको मैंने एकदम सिंपल एग्जांपल के तौर पे आपके सामने रखा है। यह हमारा होगा कि राम स्कूल जा रहा है, मतलब राम के द्वारा स्कूल जा रहा है, इससे किस मन में कितने सेंटेंस बन सकते हैं तथा कौन कौन से सेंटेंस में किस प्रकार का वाक्य बनेगा, ये देखते हैं। नंबर एक है सबसे पहला राम गोज टू स्कूल। तो दोस्तों ये हो गया, ये प्रेजेंट सिंपल का एफर्मेटिव सेंटेंस हो गया। अब ये दोस्तों अभी गोज एस या ई एस किसके साथ में जुड़ा है, दोस्तों आपको बता दूं कि जो जितनी भी वर्ब्स होती है आपके सामने, वर्ब यानी क्रिया, वर्ब वो हमेशा प्लूरल नाउन में होती है, वो हमेशा प्लूरल होती है, मतलब बहुवचन होती है। अब दोस्तों आपको सबको पता है राम है वो एक वचन है और केवल जो गो हमारी क्रिया है ये दोस्तों बहुवचन में है, तो इसको एक वचन बनाने के लिए हम इस क्रिया के साथ में एस या एस का यूज करते हैं करते हैं। और दोस्तों आप मानोगे कि हम कई के जैसे आपके आ गया बॉय, तो दोस्तों बॉय एक सिंगुलर नाउन है, तो दोस्तों बॉय लड़का होता है, जैसे एस लगा तो बॉयज यानी बहुवचन बन गया। लेकिन ये तो होगी नाउन, मैं बात कर रहा हूं दोस्तों वर्ब की, V E R V, verb ये होता है दोस्तों क्रिया। क्रिया की अगर फर्स्ट फॉर्म है तो वो एक तरह से बहुवचन है, प्लूरल नाउन है, प्लूरल वर्ब है दोस्तों, नाउन नहीं सॉरी, प्लूरल वर्ब है। और हम जैसे सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में वर्ब काम में लेंगे, जैसे गो है तो दोस्तों गो ये प्लूरल नाउन, प्लूरल वर्ब है, इसको हम सिंगुलर वर्ब बनाने के लिए इसके साथ में एस या ई एस जोड़ते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार देखो इस सेंटेंस में राम गोज टू स्कूल, ये एफर्मेटिव सेंटेंस हो गया। नंबर दो है Ram does not go to school, ये आपके सामने देखो मतलब ये नेगेटिव सेंटेंस हो गया। आगे नंबर तीन है does Ram go to school, ये इंटरोगेटिव सेंटेंस हो गया, मतलब प्रश्नवाचक वाक्य। दोस्तों आगे है या क्वेश्चन मार्क चिन्ह आएगा दोस्तों। आगे है does not Ram go to school, ये हो गया नेगेटिव इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस। इसमें दोस्तों एक बात तो और बताऊं मैं कि ये डज नॉट है, इसको आप दो तरीके से लिख सकते हैं, एक है डोंट, एक होता है डू नॉट. अब आप अगर इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस में अगर इसको काम में ले रहे हैं आप, अगर आप डजेंट लिखते हैं तो आप डजेंट को इस सब्जेक्ट से पहले, ये जो नोट भी आ रहा है साथ में, इस डजेंट को एक साथ लिखकर सब्जेक्ट से पहले लिख सकते हैं। लेकिन इस जगह अगर आप यूज करते हैं डीओ डज अलग आ गया और नोट अलग लिखते हैं, तो दोस्तों ये नोट है इस सब्जेक्ट के बाद में आएगा, न कि पहले। अगर आप डजेंट एक साथ लिखते हैं तो सब्जेक्ट से पहले आएगा, और आप डज और नोट को अलग-अलग लिखते हैं, विस्तारित फॉर्म में लिखते हैं, तो दोस्तों आपको इस नोट को राम के बाद में लिखना है। ये बात भी आपको बहुत ज्यादा ध्यान में रखनी है। तो दोस्तों ये मैंने बताया कि जो प्रेजेंट सिंपल, इसके भी चार भाग हैं। सबसे पहला था कि affirmative sentence Ram go to school, goes to school. Number दो है Ram does not go to school, मतलब नेगेटिव सेंटेंस हो गया। Does Ram go to school interrogative sentence हो गया। नंबर चार था does not Ram go to school, number interrogative sentence हो गया। तो दोस्तों इसके बारे में ये हमने पढ़े एकदम जो राम स्कूल जा रहा है इसके संबंध में जो प्रेजेंट सिंपल है इसके कितने भाग हो सकते हैं, मतलब राम स्कूल जाता है, राम स्कूल नहीं जाता है, क्या राम स्कूल जाता है, क्या राम स्कूल नहीं जाता है, ये चारों का हो गया। दोस्तों सबसे पहला है राम गोज टू स्कूल, मतलब राम स्कूल जाता है। Ram does not go to school, Ram school नहीं जाता है। Does Ram go to school, क्या राम स्कूल जाता है। Does not Ram go to school, मतलब राम क्या राम स्कूल नहीं जाता। तो इस प्रकार इनका हिंदी अनुवाद है। अब दोस्तों एक एक करके इनके बारे में विस्तार से जो नियम है इनके वो पढ़ते हैं कि कौन सी कहाँ काम आएगी और उनकी पहचान वो किस प्रकार से होगी, वाक्य का जो स्ट्रक्चर होगा वो किस प्रकार से होगा। दोस्तों यहाँ जो जानकारी मिल रही है आपको एकदम ऑथेंटिक है, इसमें किसी भी प्रकार की गलती की कोई संभावना नहीं है। दोस्तों आप ध्यान से देखिए, आपको मुझे पूरी उम्मीद है कि आपको एक ही बार में ये समझ में आ जाएगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें, और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है, वो मैंने कंटेंट आपके सामने तैयार करके रखा है। तो दोस्तों अब है प्रेजेंट टेंस। प्रेजेंट टेंस में हम सिंपल प्रेजेंट को पढ़ रहे हैं दोस्तों, और सिंपल प्रेजेंट का पहला पार्ट है एफर्मेटिव सेंटेंस। एफर्मेटिव को दोस्तों हिंदी में साधारण वाक्य कहते हैं, जो अभी हमने पढ़ा था पहले ही। तो दोस्तों इसका स्ट्रक्चर होगा, सब्जेक्ट हो जाएगा, वर्ब हो जाएगी, ऑब्जेक्ट हो जाएगा और एडवर्ब हो जाएगा। उदाहरण देखते हैं। नंबर एक, मैं घर जल्दी लौटता हूं, आई रिटर्न होम ईयरली। दोस्तों आई सब्जेक्ट हो गया, रिटर्न है वो वर्ब हो गई, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म इसमें आएगी।
नंबर दो है, श्याम के सहपाठी सम्मान से उसकी ओर देखते हैं। Shyam's classmates look at him with respect. तो दोस्तों इसमें देखो श्याम है वो सिंगुलर नाउन है, इसलिए क्लासमेट में एस या एस को जोड़ना बहुत ही जरूरी हो गया। अभी मैं आगे बताऊंगा कि एस किसके साथ में जुड़ता है, एस या एस किसके साथ में जोड़ेंगे, किसके साथ में नहीं जोड़ेंगे, या कौन सी वर्ब है जिसके साथ में केवल एस जुड़ेगा तथा कौन सी के साथ में ई एस जुड़ेगा, ये भी आगे मैं बात करने वाला हूं। दोस्तों आगे बताएं, नंबर तीन है कि लेखक भारतीय समाज की तस्वीर पेश करते हैं। द राइटर प्रेजेंट्स, क्योंकि दोस्तों जो ये द लगता है आपको सब पता द आर्टिकल है, और द एक निश्चित आर्टिकल है, मतलब ये जो हमारी नाउन होती है उसको फिक्स कर देता है, मतलब ये एक वचन नाउन है, एक वचन संज्ञा है। जैसे द आ जाए, द का मतलब है सिंगुलर नाउन है। सिंगुलर के साथ में दोस्तों आपको पता है वर्ब की कौन सी आती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस या ईएस जोड़ना कंपलसरी होता है, क्योंकि दोस्तों जो वर्ब होती है वो किस प्रकार की होती है, वर्ब हमेशा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हमेशा प्लूरल नाउन, प्लूरल वर्ब होती है, मतलब बहुवचन से, बहुवचन क्रिया होती है। तो बहुवचन क्रिया को हम सिंगुलर क्रिया में बदलते हैं, तो सिंगुलर वर्ब में बदलने के लिए एस या एस का इस्तेमाल करते हैं। तो इस प्रकार इसीलिए दोस्तों देखो द राइटर, द लगते ही राइटर क्या हो गया, एक वचन हो गया। दोस्तों प्रेजेंट है, प्रेजेंट एक प्लूरल वर्ब है, इसको सिंगुलर वर्ब बनाएंगे क्योंकि हमारा सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर नाउन है। तो दोस्तों इसलिए एस जोड़ते ये क्या हो गई, सिंगुलर वर्ब बन गई। तो the right, the writer presents the picture of the Indian society. आगे है नंबर चार एग्जाम्पल, सिपाही सेंधमार को पकड़ता है। सेंधमार होता है चोर। तो दोस्तों ये द पुलिसमैन, द पुलिसमैन केवल अगर पुलिस शब्द आए दोस्तों तो ये क्या है, पुलिस, आप सब जानते होंगे। तो केवल पुलिस है वो एक बहुवचन नाउन है, प्लूरल नाउन है दोस्तों। और अगर ये आ गया द पुलिसमैन, द जुड़ते ये दोस्तों इसका मतलब है ये सिंगुलर नाउन है। तो केच, केच केवल केच होगी तो ये केवल केच है एक प्रकार की प्लूरल वर्ब होगी, मतलब बहुवचन क्रिया होगी। तो क्योंकि हमारा द पुलिसमैन है वो सिंगुलर सब्जेक्ट है, सिंगुलर होने की वजह से क्रिया भी सिंगुलर काम में आएगी और क्रिया को सिंगुलर बनाने के लिए एस या एस का इस्तेमाल किया जाता है। आगे बात करें दोस्तों तो इसलिए the policeman catches the house breaker. तो दोस्तों हुआ क्या, अगर आपको किसी भी सेंटेंस में वर्ब के साथ में एस या ई एस जुड़ा हुआ दिख रहा है, किसके साथ में, वर्ब के साथ में, तो दोस्तों आप बिल्कुल कह सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल का एफर्मेटिव सेंटेंस है। बिल्कुल दोस्तों आप ऐसे इससे भी पता लगा सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल का वाक्य है। आगे बात करें दोस्तों, श्याम के माता पिता अच्छे हैं, श्याम्स पेरेंट्स आर गुड. इसमें भी देखो पेरेंट्स है, मतलब दोस्तों हुआ क्या दोस्तों, ये जो श्याम शब्द है आपके सामने, श्याम शब्द दोस्तों आप सबको पता है सिंगुलर नाउन होता है। सिंगुलर नाउन को दोस्तों हमेशा इसके साथ में भी एस या एस लगाया जाता है, इसलिए इसको श्याम्स बोलेंगे। श्याम्स पेरेंट्स आर गुड, मतलब श्याम के माता पिता अच्छे हैं। नंबर छह, दादी श्याम से प्रेम रखती है, granny has love for Shyam. दोस्तों यहाँ एक चीज और ध्यान रखनी होगी, अगर आपके दोस्तों एक आपके सामने एक तो और आर आया है, आप सबको पता है ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के में आता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में। एक दोस्तों हेज आया है, और हेज भी क्या है दोस्तों, किस में आता है, ये भी आपके प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में आता है। लेकिन दोस्तों इसके बाद में अगर देखो जो इसमें आर के बाद में क्या है, कोई वर्ब नहीं आ रही, इसका मतलब है ये आर मेन वर्ब के रूप में यहां आया है। इसी प्रकार दोस्तों हेज के बाद में अगर वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं आएगी, क्योंकि दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, उसकी पहचान क्या होती है? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की दोस्तों आपकी होती है कि वर्ब हैज या हैव प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है दोस्तों। तो वर्ब की थर्ड थर्ड फॉर्म अगर यहाँ आ जाती तो दोस्तों वह प्रेजेंट परफेक्ट होता, लेकिन दोस्तों यहाँ हैज के बाद में वर्ब की थर्ड फॉर्म नहीं आई है, इसलिए दोस्तों जो हैज है, हेज एक प्रकार से यहाँ मेन वर्ब के रूप में सामने आया है। यह भी आपकी पहचान होती है। आप ये कहोगे कि हेज तो प्रेजेंट परफेक्ट में काम आता है, तो दोस्त, दोस्तों ये भी प्रेजेंट परफेक्ट हो जाएगा, आपका ये कहना होगा। लेकिन हेज के बाद में अगर यहाँ वर्ब की थर्ड फॉर्म आती तो प्रेजेंट परफेक्ट होता, नहीं तो दोस्तों ये हेज है मेन वर्ब के रूप में यहाँ सामने आया है। इसी प्रकार आर, आर के बाद में अगर प्रेजेंट कंटिन्यूस में मतलब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी आता तो दोस्तों हम उसके प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस कह सकते थे, लेकिन आर के बाद में आईएनजी फॉर्म नहीं आई है, इसलिए आर है या मेन वर्ब के रूप में सामने आया है। अब दोस्तों नियम क्या है, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म किसमें, प्रेजेंट सिंपल के एफर्मेटिव सेंटेंस की बात हो रही है, फर्स्ट फॉर्म कहाँ में आएगी। देखिए वाक्य संख्या एक से छह तक देख लिया हमने। यदि वाक्य का subject third person singular he she it और या नेम ऑफ वन पर्सन और थिंग, थिंग यानी होता है वस्तु या कोई सामान, तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के अंत में एस या ई एस लगाएं। दोस्तों आप समझे, सब्जेक्ट अगर थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा, सब्जेक्ट थर्ड पर्सन सिंगुलर होगा, मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर कौन होता है, ही सी इट, या कोई किसी व्यक्ति का नाम या कोई व्यक-, ए, एक व्यक्ति का नाम या किसी वस्तु का नाम होगा, तो आपको दोस्तों सिंगुलर होने की स्थिति में दोस्तों आपको वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में एस या ई एस का में लेना है। दोस्तों आप वाक्य संख्या तीन और चार देख सकते हैं, मैं आपको दोबारा दिखा दूं कि आप देख सकते हैं यहाँ जो तीन नंबर है इसमें कैचेज ई एस लगा है और तीन में भी प्रेजेंट के सामने एस लगा है, क्योंकि जो इसका जो सब्जेक्ट है वो सिंगुलर है, ये द पुलिसमैन ये भी सिंगुलर है। आगे बात करें दोस्तों, तीसरा नियम है, यदि वर्ब का अंतिम अक्षर, वर्ब का अंतिम अक्षर O X S H C H double S हो तो ई एस का इस्तेमाल होगा, शेष सभी वर्ब्स के साथ में एस का प्रयोग करें। दोस्तों होता क्या है, अगर आपकी वर्ब है उसका अंतिम अक्षर ओ एक्स एस एच या सी एच या एस एस डबल एस आएगा तो दोस्तों इन्हीं अक्षरों से समाप्त होने वाली वर्ब के साथ में आपको ई एस को काम में लेना है, बाकी के साथ में केवल एस काम में आएगा। इसका एग्जाम्पल है, हम वाक्य संख्या चार में देख सकते हैं। चार में क्या हुआ है आपके सामने देखो, इसमें के एच में सी एच आ रहा है, तो सी एच अंतिम वर्ड होने की वजह से इसमें ई एस जुड़ा है। अगर यहाँ सी एच नहीं होता तो हो सकता है यहाँ एस जुड़ जाता। आगे बात करें दोस्तों, आगे है नेगेटिव सेंटेंस। नेगेटिव सेंटेंस दोस्तों ये किसका है, प्रेजेंट सिंपल का नकारात्मक वाक्य है। दोस्तों इसमें देखते हैं सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या है, वाक्य संरचना, सब्जेक्ट डू या डज नॉट, वर्ब की first form plus object plus adjective. आगे बात करें एग्जाम्पल, मैं अंधेरा पसंद नहीं करता, I do not like darkness. दोस्तों जहां डज नॉट या डू नॉट आ जाए, डज नॉट या डू नॉट, तो दोस्तों आपको बिल्कुल कह सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल का नकारात्मक वाक्य मतलब नेगेटिव सेंटेंस है। नंबर दो बात करें, सहपाठी अब श्याम का निरादर नहीं करते, सहपाठी अब श्याम का निरादर नहीं करते। Classmates do not respect Shyam now, now यानी होता है अब, मतलब अब उसका निरादर नहीं कर रहे हैं। नंबर तीन है, पिता श्याम को प्यार नहीं करते, father does not love Shyam. अब दोस्तों डू और डज में अंतर क्या है, डू और डज में अंतर यही है, कि डू है एक प्लूरल वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है, और डज है वो singular plural singular helping verb है। तो दोस्तों अगर फादर है, फादर दोस्तों आप सबको पता है क्या है, सिंगुलर है, तो सिंगुलर होने की वजह से जो क्रिया हेल्पिंग वर्ब है वो भी सिंगुलर काम में आएगी। और हेल्पिंग वर्ब डू और डज में से सिंगुलर वर्ब कौन सी है दोस्तों, डज। इसलिए मैंने अभी बता, आपको बताया था कि डू है वो प्लूरल, प्लूरल वर्ब है, इसको सिंगुलर बनाने के लिए एस या एस का इस्तेमाल किया जाता है। इसीलिए दोस्तों फादर के बाद में डज आया है, न कि डू। दोस्तों यहाँ अगर फादर की जगह कोई प्लूरल नाउन होता तो दोस्तों हाँ यहाँ हमें डू का इस्तेमाल कर सकते थे। जैसे देखो क्लासमेट्स मतलब सहपाठी, सहपाठी एक से अधिक है मतलब बहुवचन आ गया, तो बहुवचन के रूप में इसीलिए डू का प्रयोग हुआ न कि डज का। आगे देखें तो father does not love Shyam, rule क्या है ये भी पढ़ लेते हैं। यदि सेंटेंस का सब्जेक्ट करता third person singular, third person कौन से होते हैं, ही शी इट। दोस्तों आप देख सकते हैं स्क्रीन पे, दोस्तों यहाँ दोबारा देखते हैं रूल, सेंटेंस का सब्जेक्ट करता third person singular, third person singular कौन होते हैं, ही शी इट, और या नेम ऑफ वन पर्सन और thing. Name of one person का मतलब है किसी एक व्यक्ति का नाम या किसी एक वस्तु का नाम है, तो दोस्तों वह सिंगुलर आएगा। और उसके साथ में दोस्तों अगर सिंगुलर है तो, तो डज सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। देखिए वाक्य संख्या तीन, आप देख सकते हैं फादर सिंगुलर है और डज है वो भी सिंगुलर है। आगे बात करें नंबर दो है, नियम है, यदि सेंटेंस का सब्जेक्ट करता फर्स्ट पर्सन आई और वी या सेकंड पर्सन यू या प्लूरल बहुवचन है तो डू सहायक क्रिया हेल्पिंग वर्ब का यूज करेंगे। देखिए वाक्य संख्या एक और दो, हाँ आगे नंबर तीन है, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करेंगे। देखिए वाक्य संख्या एक से तीन, जो वर्ब है दोस्तों, जो प्रेजेंट सिंपल का नेगेटिव सेंटेंस होता है उसमें वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल ही किया जाता है, न कि सेकंड और थर्ड या कुछ और का। दोस्तों अगर डू या डज का इस्तेमाल हो जाता है तो आपको वर्ब के साथ में एस या एस लगाने की आवश्यकता नहीं है, आप केवल जो हेल्पिंग वर्ब है उसी के साथ में एस या ई एस का इस्तेमाल करेंगे। जैसे देखो हमने पीछे पढ़ा था, जैसे लाइक शब्द है तो पिछले जो प्रेजेंट सिंपल का जो एफर्मेटिव साधारण वाक्य था इसमें हम वर्ब के साथ में एस या इस्तेमाल, एस या एस का इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन इसमें क्या है, यहाँ हेल्पिंग वर्ब डू और डज आ रही है, तो दोस्तों हम डू के साथ में एस या एस का इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं कि मेन वर्ब के साथ में, क्योंकि ये सेंटेंस नेगेटिव सेंटेंस है और नेगेटिव सेंटेंस में हमेशा वर्ब के साथ में एस या एस नहीं का इस्तेमाल नहीं किया जाता, बल्कि जो मेन वर्ब है हमारी उसकी फर्स्ट फॉर्म ही प्रयोग में ली जाती है। ये भी रियल रूल है। अब दोस्तों अगला है हमारे प्रेजेंट सिंपल का इंटरोगेटिव सेंटेंस, जिसे हम हिंदी में प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। दोस्तों इसमें हेल्पिंग वर्ब दोस्तों डू या डज का इस्तेमाल सबसे पहले होगा, सबसे पहले डू या डज हेल्पिंग वर्ब आएगी, क्योंकि इंटरोगेटिव सेंटेंस है इसमें हेल्पिंग वर्ब सबसे पहले आती है। इसमें नंबर दो है सब्जेक्ट प्लस वर्ब की first form plus object plus adjective. Number एक एग्जाम्पल है, क्या आप अपने वतन से प्रेम करते हैं? क्या आप अपने वतन से प्रेम करते हैं? कमेंट्स में लिखिए दोस्तों आप क्या करते हैं। Do you love your country, do you. अब देखो दोस्तों यहाँ डू क्यों आया, डज क्यों नहीं आया? क्योंकि जो यू है दोस्तों आपको पता है सेकंड पर्सन है, और जो फर्स्ट पर्सन और सेकंड पर्सन होता है इनके साथ में हमेशा डू का इस्तेमाल किया जाता है, न कि डज का। अभी फर्स्ट पर्सन कौन होता है, सेकंड पर्सन कौन होता है, अभी हमने पढ़ा था पीछे। दोस्तों मैं दोबारा बता दूं कि जिसमें देखो आप देख सकते हैं कि जो थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन कौन कौन से हैं, एक मिनट यह देख सकते हैं दोस्तों, जो फर्स्ट पर्सन है, फर्स्ट पर्सन में हमारे आई और वी शामिल होते हैं, सेकंड पर्सन में दोस्तों यू आता है, जबकि थर्ड पर्सन में ही, शी, इट तथा नेम ऑफ वन पर्सन और थिंग ये आते हैं। तो दोस्तों ये आपने ये भी जान लिया होगा। तो दोस्तों पहला एग्जाम्पल हमारा, क्या आप वतन से प्रेम करते हैं, do you love your country. आगे बात करें, क्या सहपाठी अब भी श्याम का आदर करते हैं, do classmates respect Shyam till now. Number तीन है, क्या मात, क्या माता पिता जो पिता है श्याम को लाड प्यार नहीं करते, डज फादर लव श्याम। इसमें आपको दोस्तों क्वेश्चन मार्क चिन्ह इसको नहीं भूलना है। इंटरोगेटिव सेंटेंस में पर जो प्रश्नवाचक वाक्य है, जो ये प्रश्नवाचक जो चिन्ह है, इसका इस्तेमाल भी करना जरूरी होता है। आगे बात करें दोस्तों तो आगे है कि रूल क्या है, डज का use third person singular subject के साथ में होता है, डू का प्रयोग प्लूरल सब्जेक्ट व आई के साथ में होता है। दोस्तों आई को प्लूरल सब्जेक्ट ही माना गया है। दोस्तों आई को आप याद रखना है, आई के साथ में डू का प्रयोग होगा, नहीं कि डज का। आगे है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करना होगा, वाक्य के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करना होगा। अब है दोस्तों interrogative with W H words, जो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाले इंटरोगेटिव सेंटेंस होते हैं वो डब्ल्यू एच सबसे आरंभ होने वाले प्रश्नवाचक वाक्य। सेंटेंस स्ट्रक्चर क्या होगा, डब्ल्यू एच वर्ड आ जाएगा, बाद में हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, सब्जेक्ट आ जाएगा, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाएगी, ऑब्जेक्ट और एडजेक्टिव। दोस्तों इसमें केवल और केवल क्या है, हेल्पिंग वर्ब से पहले आपको जो डब्ल्यू एच वर्ड है वो डालने हैं। डब्ल्यू एच वर्ड कौन कौन से होते हैं, वाट यानी क्या, विच, हु यानी कौन, हुज यानी किसका, हुम, वाई, वेन, वेयर और हाउ. तो इस प्रकार दोस्तों ये हो गए आपके डब्ल्यू एच वर्ड। सबसे पहला एग्जाम्पल है, आप क्या चाहते हैं, व्हाट डू यू वांट. दोस्तों कमेंट्स में बताइए आप क्या चाहते हैं, मतलब आपकी इच्छा क्या है, आप कौन सी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, ये कमेंट में लिखें। ये दोस्तों आपसे सभी से निवेदन है कि आप ये लिखेंगे कि आप कौन सी भर्ती की तैयारी कर रहे हैं और ये वीडियो आपको आपके लिए लाभदायक लगा या नहीं लगा। दोस्तों इसे हमें प्रोत्साहन मिलेगा और इससे आगे की जो क्लास है और भी शानदार होगी, यह मैं आपसे वादा करता हूँ। आगे बात करें, ये तो हमारी छोटी सी शुरुआत है दोस्तों, आज ये पहली क्लास है इंग्लिश की। आप क्या चाहते हैं ये हो गया। नंबर दो, उससे अब कौन सी पुस्तक की आवश्यकता है, विच, कौन सी जो शब्द आया है इसके लिए विच आएगा, which book does she need now. दोस्तों इसमें देखें तो हो गया, ये भी इंटरोगेटिव सेंटेंस है जो डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू हो रहा है। आगे बात करें नोट, सकारात्मक नंबर तीन है, जीवन में असफलताएं कौन चाहता है, बिल्कुल कोई नहीं चाहता, लेकिन इसका अंग्रेजी में जो ट्रांसलेशन करें, who wants failures in life. आगे बात करें नोट, सकारात्मक सूचना वाले प्रश्नवाचक वाक्य में डब्ल्यू एच ओ के पश्चात, मतलब हु के पश्चात हेल्पिंग वर्ब का यूज नहीं किया जाता। दोस्तों समझने की कोशिश करें, या एक स्पेशल विशेष परिस्थिति की बात हो रही है कि अगर आप सकारात्मक सोचना या आपकी जो सोच है, थिंकिंग है, वो अगर पॉजिटिव है, यहाँ दोस्तों पॉजिटिव है क्योंकि यहाँ लिखा हुआ है जीवन में असफलताएं कोई नहीं चाहता या कौन चाहता है, तो दोस्तों ये एक सकारात्मक सोच है, पॉजिटिव थिंकिंग है। दोस्तों इसके लिए पॉजिटिव थिंकिंग की जो बात हो, सकारात्मक सोच से संबंधित या सकारात्मक पॉजिटिव थिंकिंग हो, दोस्तों वहां आपको हु के बाद में हेल्पिंग वर्ब की आवश्यकता नहीं होगी। ये भी एक प्रकार का रूल है। तो दोस्तों मैं आपको छोटे से छोटा रूल है वो भी यहाँ डिस्कशन कर रहे हैं। तो दोस्तों आगे बात करें, अब तुम्हें किसके मार्गदर्शन की आवश्यकता है, whose guidance do you need now. आगे बात करें तो विच व हुज के पश्चात सामान्यतया नाउन का यूज किया जाता है। हुज और विच के पश्चात सामान्यतः नाउन संज्ञा का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर पांच है कि आप किससे मिलना चाहते हैं, whom do you want to meet. नियम क्या है, सर्वप्रथम डब्ल्यू एच वर्ड का यूज करें। नंबर दो है नियमानुसार डू या डज का यूज करें। नंबर तीन है सेंटेंस के एंड में साइन ऑफ इंटरोगेशन मतलब क्वेश्चन वाचक चिन्ह का यूज करें। नंबर पांच चार है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज करें। आगे बात करें प्रेजेंट सिंपल का पांचवां प्रकार है नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस, नकारात्मक प्रश्नवाचक वाक्य। तो दोस्तों इसका स्ट्रक्चर होगा डोंट या doesn't plus subject plus verb की first form plus object plus adjective. दोस्तों मैंने अभी पहले बताया था कि अगर आप जो डू नॉट है इसको हम डोंट कहते हैं या डज नॉट है इसको डजेंट कहते हैं। तो दोस्तों अगर आप इनका इस्तेमाल अलग अलग करते हैं, जैसे डू डोंट को डू और नॉट, डू नॉट लिखते हैं तो दोस्तों आपको जो सब्जेक्ट है इन दोनों के बीच में इस्तेमाल करना होगा। अगर आप इसका इस्तेमाल शॉर्ट फॉर्म में डोंट लिखते हैं तो आप इसको एक साथ में लिख सकते हैं। अरे अगर आप इनको अलग अलग लिखते हैं तो दोस्तों यहाँ होता, जैसे दोस्तों देखो यहाँ है नंबर एक, क्या आप अपने वतन से प्रेम नहीं करते, don't you love your country. तो दोस्तों अगर do don't come do not लिखते तो यहाँ स्ट्रक्चर बन जाता डू यू नॉट. दोस्तों इस प्रकार आता, नोट बाद में आता। तो आपको दोस्तों इस चीज को बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, आपको ध्यान में रखना है कि अगर दोस्तों कुछ पूछ लिया जाए कि इसमें मिस्टेक क्या है, तो दोस्तों अगर ये डोंट और डू नॉट इनमें दोस्तों आपको फर्क समझ में जरूर आना चाहिए कि इस, इसका इस्तेमाल है वो पहले होगा या बाद में। आगे बात करें दोस्तों, वह अब अपने माता पिता का आदर क्यों नहीं करता, why does not he respect his parents now. Now यानी अब। दोस्तों इस प्रकार ये हो गया इंटरोगेटिव, सॉरी दोस्तों यहाँ डब्ल्यू एच वर्ड का इंटरोगेटिव नेगेटिव है। तो दोस्तों इस प्रकार हमने ये जाना है कि जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है उसके पांच प्रकार होते हैं। सबसे पहले जो एफर्मेटिव सेंटेंस हो गया, नंबर दो नेगेटिव सेंटेंस हो गया, नंबर तीन आपके इंटरोगेटिव सेंटेंस हो गया, नंबर चार दोस्तों आपके इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस हो गया, नंबर पांच डब्ल्यू एच वर्ड से शुरू होने वाले इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस हो गए। तो इस प्रकार इनके बारे में पढ़ा है दोस्तों। इसी प्रकार प्रत्येक सेंटेंस के ये पांच प्रकार होते हैं। जैसे ये प्रेजेंट सिंपल के हो गए, उसी प्रकार प्रेजेंट कंटिन्यूस के पांच प्रकार होंगे, इसी प्रकार प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के भी पांच प्रकार होंगे, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस के भी होंगे, पास्ट सिंपल के भी होंगे। इस प्रकार प्रत्येक टेंस के इस प्रकार के पांच भाग होते हैं। तो दोस्तों मैंने आपको जो प्रेजेंट सिंपल है इसके बारे में ये पांचों भाग बताएं तो दोस्तों आपको ये रूल समझ में आ गया होगा। आगे जो हमारे जैसे प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस है तो इसमें इन सभी के अलग-अलग भागों को बताने की आवश्यकता मेरे हिसाब से नहीं होगी। दोस्तों अगर आपको लगता है कि उनको भी विस्तार से बताना चाहिए तो दोस्तों कमेंट्स में लिख सकते हैं, तो दोस्तों ताकि हमें पता चल जाए कि आपकी, आपकी जो इच्छा है वो किस प्रकार से पढ़ने की है। दोस्तों मेरे अनुसार मुझे लग रहा है कि प्रेजेंट सिंपल के हमने पांचों भागों को पढ़ लिया है, तो दोस्तों आपको पता चल जाएगा होगा कि इनका स्ट्रक्चर किस प्रकार होता है या जो हेल्पिंग वर्ब है वो पहले किस में आएगी या बाद में किस में आएगी। नेगेटिव सेंटेंस है तो वहां क्या करना है, इंटरोगेटिव सेंटेंस में क्या करना होता है। रूल सभी टेंस में लगभग समान है, तो आप इन्हीं रूल्स के आधार पर आगे की जो टेंस है उनमें इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। केवल हेल्पिंग वर्ब है वो बदलेगी। इसके अलावा दोस्तों जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है इनका इस्तेमाल जो फ्यूचर प्लान होता है, कोई राजनेता आगे बाहर से कहीं जा रहा हो, आ रहा हो, तो जो औपचारिक कार्य होते हैं, औपचारिक रूप से जो कार्य होते हैं, या कहें कोई किसी क्रिकेट मैच का कोई अगर मैच चल रहा है उसकी कमेंट्री चल रही है, या कहें कोई हिस्टोरिकल फैक्ट हो, या हम कहें कि भारत उन्नीस सौ सैंतालीस को आज़ाद हुआ है या आज़ाद हुआ था, दोस्तों ये आपके सामने जो हिस्टोरिकल फैक्ट है, इस प्रकार के जो तथ्य होते हैं इनको भी दोस्तों प्रेजेंट सिंपल टेंस में रखा जाता है। इनके अलावा जो सार्वभौमिक सत्य है कि पृथ्वी है वो सूर्य है, पृथ्वी मतलब सॉरी पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, मतलब यह चारों ओर घूमती है, इस प्रकार की जो ये सार्वभौमिक सत्य बातें होती है इनको भी दोस्तों मतलब जैसे हम कहें कि एक वर्ग होता है उसकी चार भुजाएं होती है, हम कह सकते हैं या त्रिभुज है उसके तीन भुजाएं होती है। तो दोस्तों इस प्रकार की जो बातें हैं इनको भी जो सार्वभौमिक सत्य होती है या एक फैक्ट है वो टर्थ फैक्ट होते हैं, उनको भी दोस्तों प्रेजेंट सिंपल में इस्तेमाल किया जाता है। तो इनका क्या रूल है, कहां किसका उपयोग किया जाएगा, इन बातों के बारे में हमें शुरू हम जानकारी प्राप्त करेंगे। सबसे पहले कि प्रेजेंट सिंपल का इसके बाद में इसके अलावा और कहां इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे पहला है दोस्तों with habitual regular actions, Hindi में कहें आदतन या नियमित कार्य, जो आपकी हमारी आदत होती है। मैं कहूं कि मैं क्रिकेट खेला करता हूं, मतलब ये मेरी आदत है क्रिकेट खेलना, या पानी पीना, दूध पीना, खाना खाना, जो भी मेरी आदत होती है, या किसी से लड़ाई झगड़ा करना, या अनुशासन में रहना, ये सभी क्या है दोस्तों आदत है। तो इस प्रकार जो आदतन और नियमित कार्य होते हैं वहां भी दोस्तों प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। नंबर एक है श्याम प्रतिदिन अपनी दादी के पास सोता है, ये एक आदत है, इसलिए दोस्तों ये श्याम प्रतिदिन अपनी दादी के पास होता है, ये किसमें आएगा प्रेजेंट सिंपल में, Shyam sleeps daily with his granny. Number दो है प्रकृति बसंत में आकर्षक रूप ग्रहण कर लेती है, यह भी एक दोस्तों नियमित होने वाला कार्य है। जो बसंत ऋतु इसमें आकर्षक रूप ग्रहण करती है, कौन करती है, प्रकृति। Nature wears a good look in spring. Number तीन है पक्षी आकाश में उड़ते हैं, बिल्कुल आप सबको पता है यह भी एक नियमित होना या एक आदतन है कि पक्षी आकाश में ही उड़ते हैं। Birds fly in the sky. तो दोस्तों ये हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस में होते हैं। नंबर दो है विथ यूनिवर्सल ट्रुथ या सार्वभौमिक सत्य, जो एकदम सत्य का प्रमाण, जैसे हम कहें कि सूर्य पूर्व दिशा में उदय होता है या कहें कि सूर्य पश्चिम दिशा में अस्त होता है, तो दोस्तों इन चीजों को कोई बदल नहीं सकता और ये जो फिक्स चीजें होती हैं इनको इस सार्वभौमिक सत्य कहा जाता है। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें। दोस्तों आपका एक लाइक हमारा प्रोत्साहन है या हमारा जो मनोबल है उसको कई गुना बढ़ा देगा। दोस्तों आप इस कार्य को प्राथमिकता से करें, ये मेरी आपसे रिक्वेस्ट है। दोस्तों इसके अलावा नेक्स्ट पढ़ें तो हमें आपके सामने एग्जाम्पल है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है, the earth moves round the sun. दोस्तों एकदम सिंपल सेंटेंस है, तो दोस्तों आप इसको प्रेजेंट सिंपल में ही लोगे। जो द अर्थ है, द अर्थ, द अर्थ के साथ में द लगते ही मतलब ये क्या है, एक प्रकार का सिंगुलर सब्जेक्ट है। सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ में दोस्तों सिंगुलर वर्ब काम आती है, आपको सबको पता है। और जो मूव है, ये मूव हमेशा क्या है, मूव फर्स्ट फॉर्म है, और फर्स्ट फॉर्म हमेशा क्या होती है, प्लूरल वर्ब होती है। प्लूरल वर्ब को सिंगुलर बनाने के लिए हम एस या ई एस का इस्तेमाल करते हैं। इसी प्रकार दोस्तों इसीलिए द अर्थ के बाद में जो मूव ये वर्ब आई है इसको सिंगुलर बनाने के लिए इसमें एस का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों इसी पर इसीलिए हमेशा the earth moves round the sun.
आगे बात करें दोस्तों, नंबर तीन है विथ फ्यूचर प्लान प्रोग्राम, भावी नियोजित कार्य। जो फ्यूचर आगे का जो प्लान करते हैं, प्रोग्राम करते हैं, उसके लिए भी दोस्तों प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि दोस्तों सबसे पहला है प्रधानमंत्री कल जयपुर जाएंगे, ये एक औपचारिक घोषणा है, औपचारिक प्लान है और एक फ्यूचर प्लान है, फ्यूचर प्लान प्रोग्राम है, भावी नियोजित कार्य है। इसलिए दोस्तों ये भी किसमें होगा, प्रेजेंट सिंपल में होगा। पढ़े जैसे दोस्तों the prime minister visits Jaipur tomorrow. दोस्तों आप सबको पता है विजिट्स के, विजिट के साथ में एस क्यों आया, एस क्योंकि इसको हमें सिंगुलर वर्ब बनाया है, क्योंकि दोस्तों सब सब्जेक्ट है वो सिंगुलर नाउन है, द प्राइम मिनिस्टर। आगे बात करें, मेरे पिता अगले माह सेवानिवृत्त होंगे। दोस्तों ये होंगे, होगा तो बाद में, लेकिन ये भी एक औपचारिक कार्य है, एक प्लान है कि हम आगे ऐसा कार्य करेंगे दोस्तों, इसलिए तो दोस्तों इसमें क्या होगा, my father retires next month, ये क्या हो गया, फॉर्मल प्लान या अरेंजमेंट हो गया। तो दोस्तों जो औपचारिक जो नियोजित कार्य होते हैं औपचारिक रूप से, दोस्तों ये रिटायर होना एक औपचारिक कार्य है, क्योंकि ये पहले से फिक्स हो गया है कि हाँ मैं रिटायर होने वाला हूँ, तो दोस्तों ये कंफर्म चीज़ है। तो दोस्तों फ्यूचर प्लान में अगर कहीं हो तो दोस्तों वहाँ प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल किया जाता है। आगे बढ़े दोस्तों, आगे है नंबर तीन, अभिनेत्री कल उदयपुर पहुंचेगी, फिल्म स्टूडियो का उद्घाटन करेगी, वह उसी दिन वापस चली जाएगी। ये भी दोस्तों एक क्या है आपके सामने, ये भी एक फ्यूचर प्लान है, अरेंजमेंट है। एक अरेंजमेंट क्या है कि अभिनेत्री है या कोई हीरोइन है, वो कहाँ जाएगी, कब जाएगी, क्या करेगी, वापस कब आएगी, ये क्या है, एक तरह का अरेंजमेंट है। The actress reaches Udaipur tomorrow, inaugurates, inaugurates the film studio and goes back the same day. A series of proposed future actions, series यानी होता है एक लगातार क्या है, प्रपोज्ड फ्यूचर एक्शंस है, जो फ्यूचर में एक्शन करने वाले हैं उनका क्या है, एक सीरीज है लगातार कि इसके बाद में ये होगा, इसके बाद में ये होगा, इसके बाद में ये होगा। आगे बात करें दोस्तों, नंबर चार है हमारा, वह है आपकी पुस्तक लौटा देगा जैसे ही वह इसे पूरी कर लेगा। तो इसको देखते हैं, he will return your book as soon as he finishes it. दोस्तों आपको पता है इसमें एज सन एज है कि जैसे संभव होगा वह पहुंचा देगा। तो इसमें एक तरफ तो क्या है, फ्यू-, आपका फ्यूचर सिंपल है और दोस्तों फ्यूचर, फ्यूचर टेंस है, और एक तरफ क्या है, प्रेजेंट सिंपल है, ही फिनिशेस इट। आगे बात करें दोस्तों, नंबर पांच है विथ इनहेरेंट क्वालिटीज, जो जन्मजात गुण होते हैं उनके संबंध में। माँ अपने बच्चों से प्रेम करती है, a mother loves her children, मतलब इसमें भी दोस्तों देखो ए मदर है दोस्तों, इसके बाद में लव्स आया है हर चिल्ड्रन, मतलब एक माँ है अपने बच्चे से प्रेम करती है। आगे बात करें दोस्तों, नंबर पांच है हमारा विथ साइंटिफिक और स्पिरिचुअल, विथ वन मिनट आपके सामने अगला है विथ साइंटिफिक और स्पिरिचुअल और अदर प्रिंसिपल्स एंड थ्योरीज, मतलब वैज्ञानिक या आध्यात्मिक या अन्य जो सिद्धांत है उनके साथ की बात हो रही है। नंबर एक है जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन होता है, सबको पता है water contains hydrogen and oxygen. दोस्तों जो ये वाटर है एक प्रकार की क्या है दोस्तों, ये एक प्रकार की मटेरियल नाउन है, और दोस्तों हमेशा मटेरियल नाउन के साथ में मटेरियल नाउन को हमेशा सिंगुलर नाउन समझा जाता है और इसके साथ में हमेशा सिंगुलर वर्ब काम में आती है। और जो कंटेन है ये दोस्तों केवल कंटेन, इसके साथ में इसे एस हटा लिया जाए तो ये प्लूरल वर्ब बन जाती है, इसलिए इसको सिंगुलर बनाने के लिए इसके साथ में एस का इस्तेमाल किया गया है। Water contains hydrogen and oxygen, दोस्तों ये भी प्रेजेंट सिंपल में होगी। नंबर दो है ईश्वर जन्म नहीं लेते, God does not take birth, doesn't, God doesn't take birth. Number तीन है, एक वर्ग के चार भुजाएं होती है, a square has four sides. दोस्तों एकदम सिंपल है। आगे बात करें तो है नंबर पाँच छः हमारा with quotations, proverbs and act, कथन और जो कहावतें होती है उनको भी दोस्तों प्रेजेंट, प्रेजेंट सिंपल में रखा जाता है। आगे है गांधी कहते हैं अहिंसा सर्वोच्च गुण है, Gandhi says non violence is the supreme virtue. दोस्तों इसका मतलब है अहिंसा सर्वोच्च गुण है। जो कथन होते हैं, कहावतें होती है, इनको भी प्रेजेंट सिंपल में रखा जाता है। नंबर दो है सभी चीज जो चमकती है सोना नहीं होती। दोस्तों ये सारे एग्जाम्पल्स है वो बार बार परीक्षा में पूछे जा रहे हैं। तो दोस्तों आप इन्हीं क्वेश्चंस को, इन्हीं एग्जाम्पल्स को आप याद कर सकते हैं। और जो दोस्तों आगे जो हमारे जो सेंटेंस बनते हैं या जो, जो कथन या कहावतें बनती है इन्हीं के आधार पर या इन्हीं के नियम रूल्स के अनुसार बनती है। तो दोस्तों वहां हमें उसका समाधान करने में ज़्यादा समस्या नहीं आएगी। तो दोस्तों आप इनको भी एकदम पूरी तरह से मतलब इसको याद कर सकते हैं। All that glitters is not gold, मतलब सभी चीज़ें जो चमकती है सोना नहीं होती। आगे न्यूज़पेपर, इन न्यूज़पेपर हेडलाइन से समाचार पत्र की जो सुर्खियां होती है वो भी दोस्तों क्या होती है, प्रेजेंट सिंपल में होती है। प्रदूषण ने बीमारियां बढ़ाई, पॉल्यूशन इंक्रीजेज एलिमेंट्स। नंबर दो है सरकार ने प्राइवेट कॉलोनियों को नियमित करने का फैसला किया, ये मुख्यमंत्री का कथन है। दोस्तों ये भी क्या होगा, प्रेजेंट सिंपल में होगा। इसमें देखें तो नंबर एक है, नंबर दो है government decides to regularise the private colonies, ये किसने कहा, चीफ मिनिस्टर का कथन है, ये एक न्यूज़पेपर की हेडलाइन है। तो दोस्तों ये भी किसमें होगी, ये भी अब प्रेजेंट सिंपल में होगी। इन रनिंग कमेंट्रीज, आंखों देखा हाल सुनाने के लिए, जो क्रिकेट का मैच होता है उसका दोस्तों हाल सुना रहे हो आप, तो वो भी किसमें आएगा दोस्तों, ये भी उसी में आएगा। आगे बात करें दोस्तों तो जैसे the bowler ball but the batsman hits a four, गेंदबाज ने गेंद फेंकी किंतु बल्लेबाज ने एक चौका मारा, ये भी प्रेजेंट सिंपल में होगा। अब सिंपल की पहचान कैसे होती है, द बॉलर आया है और बॉल, बॉल के साथ में दोस्तों ये क्रिया हो रही है फेंकने वाली, तो इसके साथ में एस या एस जुड़ा है, तो इसका मतलब है ये प्रेजेंट सिंपल होगा। इसके बाद में भी देखो दोस्तों, but the batsman hits, hit आता, हिट और हिट्स दोस्तों अगर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ रही है तो दोस्तों एस या एस जुड़ने का तो मतलब हो गया प्रेजेंट सिंपल है, और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आने का मतलब भी कि ये प्रेजेंट सिंपल है बिना किसी हेल्पिंग वर्ब के। दोस्तों आगे बात करें भूतकाल की घटनाओं का प्रभावी वर्णन करने के लिए, the to narrate past events effectively historic present. Number एक है, उस फिल्म में विलेन ने हीरो को मारा किंतु उसने अपनी रक्षा की। कोई किसी हिस्टोरिकल फैक्ट की या जो फिल्म में किसी जो फिल्म का सीन है उसकी बात हो रही है दोस्तों। न, जैसे सेंटेंस है, in that film the villain hits the hero but he defends himself, मतलब उसने अपने आप की रक्षा की। इसमें भी दोस्तों देख सकते हैं आप कि जो हिट्स है या डिफेंस है इसमें एस या एस का इस्तेमाल किया गया है। तो दोस्तों आप एकदम इसकी पहचान कर सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल का टेंस है। आगे बात करें दोस्तों, आप सबको पता है ये सेंटेंस क्या है, भारत ने उन्नीस सौ सैंतालीस में स्वतंत्रता प्राप्त की। क्या दोस्तों कमेंट्स में बताएं क्या प्राप्त की? आप जानते हैं कि पंद्रह जो उन्नीस सौ सैंतालीस है, उन्नीस सौ सैंतालीस में किस दिन भारत स्वतंत्र हुआ था? तो दोस्तों कमेंट्स में लिखिए।
India wins freedom in 1947। दोस्तों ये भी क्या एक हिस्टोरिकल फैक्ट है और जो भी हिस्टोरिकल फैक्ट होगा उस फैक्ट को दोस्तों प्रेजेंट सिंपल टेंस में काम में लिया जाता है। दोस्तों आपको प्रत्येक चीज़ वो ध्यान में रखनी है। इसके बाद में हमारी जो क्वेश्चन सीरीज है वो चलेगी और प्रत्येक क्वेश्चन की हम डेफिनेशन देते जाएंगे ताकि हमारा जो अभ्यास है लगातार चलता रहे। दोस्तों मैं आपको बात बताऊं, अगर आप केवल present tense, present simple tense या प्रेजेंट टेंस की पूरे जो डेफिनेशन है या जो परिभाषाएं हैं या जो रूल्स देख लेते हैं और इनको एकदम अच्छे तरीके से समझ लेते हैं तो बाकी टेंस से अपने आप इसी के आधार पर आपको समझ में आ जाएंगे। तो दोस्तों आगे देखते हैं विथ वर्ब्स ऑफ परसेप्शन, अवबोधनात्मक क्रियाओं के साथ में, जैसे notice, see, watch, feel, hear, smell, tasty, act. दोस्तों ये जो वर्ब है इनके साथ में हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। जो जैसे दोस्तों ये फील है, इसमें आ गया, क्या आपको अंतरात्मा की चुभन महसूस हो रही है? Do you feel the pricks of consciousness. दोस्तों आपको ये ध्यान रखना है कि अगर ये ऊपर जो ये आपके सामने जो दी हुई है वर्ब दी हुई, दी हुई है, इनमें से कोई भी वर्ब आ जाए तो दोस्तों इसका इस्तेमाल है हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस में होता है। दो नंबर सेंटेंस है, मैं आपकी आंखों में प्रेम देख रहा हूं, I notice love in your eyes. दोस्तों ये भी क्या है, इसमें भी दोस्तों जो लव शब्द आया है ये भी एक प्रकार की ऐसी वर्ब है जो कि, सॉरी लव नहीं, नोटिस, जी नोटिस है एक ऐसी वर्ब है दोस्तों जो प्रेजेंट सिंपल में इस्तेमाल की जाती है। इसमें देखो नोटिस आ गया है। आगे बात करें नंबर हमारा ग्यारह है विथ वर्ब्स ऑफ कॉग्निशन या नोइंग, मतलब संज्ञानात्मक क्रियाओं के साथ में, मतलब क्या होता है संज्ञानात्मक क्रिया जो नीचे दी गई है, know, suppose, remember, forget, believe, mean, think, understand, trust. तो दोस्तों ये जो वर्ब है इनके साथ में भी दोस्तों हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे कि नंबर एक है do you believe in fate, क्या आप भाग्य में विश्वास करते हैं? बिल्कुल दोस्तों ये भी जो एग्जाम्पल है कई जो एग्जाम है उनमें पूछा जा सक चुका है दोस्तों। आगे है विथ वर्ब ऑफ इमोशन, जो इमोशन होता है दोस्तों भाव या भावनात्मक, तो जो भावनात्मक क्रियाओं के साथ में भी दोस्तों किसका इस्तेमाल किया जाता है, जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है इसका इस्तेमाल किया जाता है। जो अब भावनात्मक क्रियाएं कौन कौन सी होती है आपके देखें, love, hate, anger, fear, desire, hope, like, want, wish, mind, prefer. दोस्तों वांट यानी होता है आपको सब पता चाहना, विश यानी होता है इच्छा, होप यानी होता है आशा, डिजायर यानी प्रशंसा, फियर यानी वे, एंगर यानी क्रोध, हेट यानी घृणा, लव यानी प्रेम। दोस्तों इस प्रकार जो ये होती है भावनात्मक क्रियाएं, ये सब दोस्तों हमारे अंतरात्मा से जुड़ी हुई कथन है और ये क्रियाएं हैं। तो दोस्तों इन सभी के साथ में प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। आगे दो नंबर सेंटेंस देखें, नंबर एक, मैं अच्छे परिणाम की आशा कर रहा हूं। अच्छे परिणाम की आशा करना यह आपके अंतरात्मा के भाव है दोस्तों, यह आपकी भावनात्मक क्रिया है दोस्तों, इसलिए ये आपकी कोई शारीरिक क्रिया नहीं है, ये क्या है आपके, आपकी मानसिक या भावनात्मक क्रिया है। तो भावनात्मक क्रियाओं के साथ में दोस्तों हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। आई, हम इसको ऐसा नहीं ले सकते I am hoping, I N G form नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ हिंदी में तो आ रहा है आशा कर रहा हूं, इसका मतलब अंग्रेजी में I N G form आएगी, लेकिन दोस्तों यहाँ जो क्रिया हो रही है वो किसकी हो रही है, होप की, और होप है हमेशा प्रेजेंट सिंपल टेंस में काम में आता है। तो दोस्तों ये जो फैक्ट है आप इनको याद करना है कि कौन सी क्रिया है जिनको केवल और केवल प्रेजेंट सिंपल टेंस में काम में लिया जाता है। आगे बात करें I hope for the best result, number दो है वह मुझे बहुत प्रेम करती है, बिल्कुल करती है।
she loves me much, मतलब ये भी दोस्तों प्रेम करना, ये भी क्या है, अपने दिल से प्रेम करना, अपने हृदय से हम दूसरों को प्रेम करते हैं, ये भी एक प्रकार की हमारी मानसिक तथा भावनात्मक क्रिया है। हम एक दूसरे को प्रेम तभी कर सकते हैं जब हम उसको उसके दूसरे के भावों को अपने हृदय से समझ सकें। दोस्तों दूसरे के भावों को अगर हम समझ रहे हैं तो ये हमारी एक प्रकार की भावनात्मक क्रिया है, और प्रेम करना क्या एक प्रकार का भावनात्मक क्रिया है। तो दोस्तों इसमें शारीरिक जो क्रिया है वो ज़्यादा मायने नहीं रखती, बल्कि जो भाव है आप एक दूसरे के, उन एक दूसरे के भावों को समझना, तो लव, तो दोस्तों ये क्या होगी, भावनात्मक क्रिया। इसलिए दोस्तों यहाँ ये जो है प्रेजेंट सिंपल टेंस में इसका इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों इसके अलावा दोस्तों बात की जाए लव या हेट या एंगर या फियर जो भी है, तो दोस्तों अगर ये लव की बात करें, प्रेम की बात करें, तो दोस्तों प्रेम अगर आप पीछे प्रेम करते थे आज उससे हेट करने लगे हैं, तो दोस्तों आपके अंदर ये भावनात्मक जो है ये बदल गया है। तो दोस्तों वो पीछे करते थे आप, इसका कोई मतलब नहीं है। आज आप अगर लव कर रहे हैं तो ये आपके अंदर लव का आज भाव है, तो ये इसलिए दोस्तों इसका इस्तेमाल है वो प्रेजेंट टेंस में करते हैं, क्योंकि काम का क्या होता है, जो भाव है वो वर्तमान में आपके साथ में कौन सा भाव है, आपके मन में कौन सा भाव उमड़ रहा है, या आपके मन में कौन सी भावनात्मक क्रिया है वो कर रही है, दोस्तों वही ज्यादा मायने रखती है। तो वर्तमान, इसीलिए जो प्रेजेंट सिंपल टेंस है, साधारण वर्तमान काल, इसलिए इन क्रियाओं को दोस्तों love, hate, anger, fear, desire, इन सभी क्रियाओं को दोस्तों प्रेजेंट सिंपल टेंस में काम में लिया जाता है। तो दोस्तों आप इन सभी जो क्रियाएं हैं इनको नोट कीजिए और याद रखिए कि जो ये क्रिया होती है जो भावनात्मक रूप से होती है, जैसे किसी से प्रेम करना, किसी से घृणा करना, किसी के साथ में क्रोध करना, किसी से डरना, डिजायर करना, होप यानी आशा करना, लाइक यानी पसंद करना, वांट यानी चाहना, विश यानी इच्छा करना, माइंड या प्रेफर। दोस्तों इस प्रकार ये जो सभी क्रियाएं हैं ये भावनात्मक क्रियाएं हैं, और भावनात्मक क्रिया किसमें इस्तेमाल की जाती है, प्रेजेंट सिंपल टेंस में। दोस्तों आगे बात करें, आगे है with with some miscellaneous verbs, अन्य विविध क्रियाओं के साथ में भी, वो कौन कौन सी है, appear, seem, resemble, matter, consist of, contain, deserve. इन क्रियाओं के साथ में दोस्तों प्रेजेंट सिंपल का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे देखें, वह एक अभिनेत्री लग रही है, अब she appears to be an actress, appearing हो गया लगना दोस्तों, कि उसके जैसा लगना, किसके जैसा, अभिनेत्री के जैसा, मतलब वह एक अभिनेत्री शी लग रही है, she appears to be an actress. जग में दूध है, द जग कंटेन्स मिल्क। तो दोस्तों इस प्रकार जो कंटेंट्स है, कंटेंट जो वर्ब है, ये भी हमेशा प्रेजेंट टेंस में काम में ली जाती है। आगे बात करें जो सशर्त आदेशात्मक वाक्य होती हैं, सशर्त आदेशात्मक वाक्य, इनमें हमारा जो है विथ कंडीशनल इंपेरेटिव, सशर्त आदेशात्मक वाक्य नंबर एक है, कठिन परिश्रम करें यदि आप सफलता चाहते हैं। बिल्कुल सही बात है, अगर आप सफलता चाहते हैं तो कठिन परिश्रम आपको करना ही होगा। तो work hard if you want success. तो इस प्रकार की जो ये भावनात्मक क्रियाएं होती है, ये सशर्त होती है कि आपको ऐसा करने के लिए ऐसा करना होगा, तो ये सब कुछ है वो प्रेजेंट सिंपल टेंस में इस्तेमाल किया जाता है। मतलब आप खड़े हो जाना जब शिक्षक कक्षा में आ जाए, तो दोस्तों ये स्वाभाविक क्रिया हमारी और ये हमें करनी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार जो सशर्त होती है, क्योंकि हम टीचर का सम्मान करते हैं और टीचर के सम्मान में हम खड़े होते हैं, यह हमारी एक प्रकार नियमित रूप से भी कार्य होता है, यह हमारी आदत भी होती है और यह हमारा कर्तव्य भी होता है। इस प्रकार दोस्तों जो सशर्त या आदेशात्मक जो होता है, जो भी सेंटेंस, उसको भी प्रेजेंट सिंपल में इस्तेमाल किया जाता है। Stand up when the teacher comes to class.
आगे बात करें दोस्तों, आगे नेगेटिव इंपेरेटिव, नकारात्मक आदेशात्मक वाक्य, शोर न करें, डोंट मेक ए नॉइज, मतलब शोर न करें। दोस्तों ये नकारात्मक आदेशात्मक वाक्य है, इनको भी आप प्रेजेंट सिंपल में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा प्रेजेंट सिंपल टेंस है वो यहाँ पूरा होता है। अब बात करते हैं हम प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि जो प्रेजेंट सिंपल टेंस में जो फैक्ट थे उसी प्रकार के लगभग जो रूल्स है वो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में आते हैं। तो इसके हम इसके बारे में बहुत ज़्यादा विस्तार से चर्चा नहीं करने वाले हैं, इसको हम कम समय में अधिक जानकारी के फॉर्मूले के साथ में इसको आगे पढ़ेंगे। तो दोस्तों इसकी जो मुख्य पहचान है, मुख्य नियम है, जो मुख्य हेल्पिंग वर्ब है या जो मेन वर्ब होती है, इसके सामने जो किस प्रकार की जो वर्ब काम में ली जाएगी उसके संबंध में जो बेसिक रूल्स है उनको ही पढ़ेंगे। नंबर एक है सामने आपके सामने, यदि यदि वर्तमान में कोई भी कार्य जारी है तो उसे दिखाने के लिए किसका इस्तेमाल किया जाता है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे हम लगातार वर्तमान काल भी हिंदी में कहते हैं। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस को हिंदी में क्या कहते हैं, लगातार वर्तमान काल। नंबर आगे है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में हेल्पिंग वर्ब के रूप में सब्जेक्ट आई के साथ में एम, बिल्कुल आप बहुत ज्यादा ध्यान रखना है, सब्जेक्ट वी, यू, दे व प्लूरल नाउन के साथ में आर और ही, सी, इट व सिंगुलर नाउन के साथ में इज का इस्तेमाल किया जाता है। आपको दोबारा बताऊं मैं कि आपको आई के साथ में तो हमेशा एम आएगा, इसके अलावा जो आपके वी, यू, दे या प्लूरल नाउन इनके साथ में आर का इस्तेमाल और ही, सी, इट और सिंगुलर नाउन इनके साथ में इज का इस्तेमाल किया जाता है। आगे है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का यूज किया जाता है। जैसे देखें तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें दोबारा देखें प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी हमेशा यूज किया जाएगा। और जो अब दोस्तों मैं बात करूं जो प्रेजेंट कंटिन्यूअस की पहचान है, उसकी क्या पहचान है कि या तो आपके साथ में सब्जेक्ट के साथ में एम आएगा, एम नहीं तो आपके इज आएगा, इज नहीं आएगा तो आर आएगा। इन तीनों के प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस में आईएनजी फॉर्म आएगी। तो दोस्तों करना क्या है, अगर आपको is R M plus verb की आईएनजी फॉर्म दिखे, is R M plus verb की आईएनजी फॉर्म, तो दोस्तों आपको पता चल जाएगा कि ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस है। आगे बात करें दोस्तों, इसके अलावा इसकी पहचान क्या है, एक पहचान तो मैंने बता दी कि इज आर एम कौन कौन से, देखो दोबारा बता देता हूं मैं कि एक तो एम आ गया, एक आर आ गया, एक इज आ गया। इनके साथ में दोस्तों जो आईएनजी फॉर्म होती है वर्ब की वो आएगी इज एम आर के साथ में, इज एम आर के प्लस में बाद में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी फॉर्म आएगी। तो ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस होगा, बिल्कुल होगा दोस्तों। इसका भी एक पहचान नंबर एक है। इसके अलावा दोस्तों अगर वाक्य में आपको at this time, at this moment, now, nowadays, still, in this days या मंथ्स, इन शब्दों में से अगर आपको कुछ दिखता है तो दोस्तों वह वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में होगा। जैसे कि एक, इसका एक एग्जांपल देख सक, देख लेते हैं। एग्जांपल है कि राम खालिस्तान इन जयपुर नाउ डेज। अब लाइव जो फॉर्म है इसको इस्तेमाल करना है, L I V live and रहना, तो लाइव को आपको यूज करना है। कौन सा से आएगा आप देख सकते हैं कि इसमें देखो अब इज लाइव आएगा अगर प्रेजेंट कंटिन्यूस है, हेज लाइव आ सकता है, हेज बीन लाइविंग आ सकता है, लाइव आ सकता है। इसमें से कौन सी वर्ब काम में आएगी इसका पता आप नाउ एट डेज से लगा सकते हैं। मतलब इन दिनों रह रहा है, मतलब प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस आएगा। और प्रेजेंट कंटिन्यूस में हमेशा इज आर एम प्लस के इज एम आर के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म इस्तेमाल की जाती है। तो दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर एक है वो करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें इज आर का है और लाइव के साथ में आईएनजी फॉर्म में काम में ली गई है। इसके अलावा दोस्तों बात करें, एक एग्जांपल है she is singing, is singing, इसको देखते आप पता लगा सकते हैं कि ये प्रेजेंट सिंपल में है। और एट दिस टाइम, इससे भी पता चलता है कि ये प्रेजेंट सिंपल का वाक्य है। He is preparing, is preparing से पता चल रहा है कि ये क्या है, ये प्रेजेंट सिंपल प्रेजेंट कंटिन्यूस का है और फॉर एग्जाम्स ये इसका ऑब्जेक्ट है। आगे बात करें नोट, कुछ ऐसी वर्ब्स स्टेटिव वर्ब्स है जो कंटिन्यूअस या परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में यूज नहीं हो सकती। वो कौन कौन सी है दोस्तों? कुछ ऐसी क्या है वर्ब है, मतलब क्रिया है जिनका इस्तेमाल हम कंटिन्यूअस या प्रेजेंट पर जो परफेक्ट कंटिन्यू है, कंटिन्यूअस टेंस है, इसमें इस्तेमाल नहीं कर सकते। वो कौन कौन सी है? नो, अंडरस्टैंड, रिमेंबर। नो यानी होता है जानना, अंडरस्टैंड यानी समझना, रिमेंबर यानी याद करना, फॉरगेट यानी भूलना, recognise, doubt, appear, contain, involve, detest, love, like, want, taste, desire, wish, hate, please, displease, satisfy, prefer, believe, trust, own, have, possess, feel, hear, see, notice, act. क्योंकि दोस्तों इन सभी वर्ब्स का इस्तेमाल हमने अभी पीछे जाना था, जो प्रेजेंट सिंपल टेंस पढ़ा था तो उसमें हमने पढ़ा था कि इन टेंस का जो ये वर्ब्स है इनका इस्तेमाल हमेशा प्रेजेंट सिंपल में होता है, न कि प्रेजेंट कंटिन्यूस में। तो दोस्तों वही चीजें वापस आई है वो जो हमने पहले अभी वर्ब पढ़ी थी। दोस्तों जैसे हमने पढ़ा था लव पे हमने काफी चर्चा की थी, लव है, लाइक है, वांट है, टेस्ट है, या जो हेट है, जो घृणा करना होता है। तो दोस्तों ये भावनात्मक क्रियाएं होती है, ये जो भावनात्मक क्रियाएं होती है इन क्रियाओं का इस्तेमाल प्रेजेंट सिंपल में होता है, न कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में। तो दोस्तों ये वर्ब अगर वाक्य में आ रही है तो वो वाक्य प्रेजेंट कंटिन्यूअस में नहीं आएगा, इस बात का आप ध्यान रखें। जैसा कि मैं आपको एक उदाहरण दूं, अगर यहाँ दोस्तों ये आगे आपके ये सेंटेंस है और दोस्तों यहाँ क्रिया आ जाती लव, तो आपको दोस्तों इसमें आप लविंग नहीं कर सकते, इसमें L O V I N G ये लविंग बिल्कुल गलत होगा, इसमें आपको केवल लव ही करना होगा, क्योंकि जो लव क्रिया है, प्रेम करना एक क्रिया है, तो इसका इस्तेमाल हमेशा प्रेजेंट सिंपल में ही होता है। इस प्रकार दोस्तों इन सभी क्रियाओं का इस्तेमाल है वो प्रेजेंट सिंपल में हो सकता है, न कि कंटिन्यूअस टेंस में। तो दोस्तों इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, इनको याद कीजिए, क्योंकि यहीं से बार बार क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछा जाता है। आगे बात करें दोस्तों, अगला है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अब मैं दोस्तों आपको विस्तार से नहीं बताने वाला, क्योंकि जो रूल है समझना है आपको, प्रेजेंट सिंपल टेंस को आपको पूरी तरह समझ लेना है। अगर आपने प्रेजेंट सिंपल टेंस को पूरी तरह से समझ लिया है तो ये चीजें आपको एकदम आसानी से समझ में आ जाएगी, और जो चीजें बच जाएगी उन चीजों को हम दोस्तों प्रैक्टिस सेट करेंगे। तो दोस्तों सबसे बड़ी समस्या ये होती है कि हम एग्जाम्पल नहीं लेते, प्रत्येक चीज का एग्जाम्पल लेना बहुत ही जरूरी है। जैसे हम एग्जाम्पल करेंगे तो हमें प्रश्न से उत्तर निकालने की जो कला है वो मिल जाएगी। अगर कला मिल गई तो हमें इनको याद करने की आवश्यकता नहीं, अपने आप याद हो जाएगी। तो वो चीज हम करने वाले हैं, हम उसको प्राथमिकता देंगे कि ज्यादा से ज्यादा वो एग्जाम्पल है वो सोल्व किया जाए। प्रत्येक जो टेंस है इसके एग्जाम्पल है वो अगली क्लास में हम जरूर सॉल्व करेंगे। दोस्तों इसके लिए हमारा सब कुछ तैयार है, मैटर तैयार है, तो आप चिंता नहीं करें। इसके बाद में जस्ट क्लास है वो हमारी जो प्रश्नोत्तर की होगी या जो एग्जाम्पल है उनको सॉल्व करने की होगी, उदाहरण उनको देखेंगे हम। अगला टेंस है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। दोस्तों आप सबको पता होगा इस टेंस को अंग्रेजी में कहते हैं पूर्ण वर्तमान काल। परफेक्ट, प्रेजेंट परफेक्ट का मतलब होता है पूर्ण वर्तमान काल, मतलब कोई काम है वो हो चुका है, चुका है, चुकी है, चुके हैं। तो दोस्तों ये शब्द है ये प्रेजेंट परफेक्ट के जो है होते हैं। सबसे पहला लाइन है, यदि कोई कार्य हाल ही में समाप्त हुआ हो तो वहां प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे राम खाना खा चुका है, राजू खाना खा चुका है, राजू स्कूल जा चुका है। तो दोस्तों ये चुका है, चुकी है, चुके हैं, ये शब्द किसकी पहचान होते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की। नंबर दो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में subject I, we, you, they वह सभी प्लूरल नाउन के साथ में हैव तथा ही, शी, इट वह सिंगुलर नाउन के साथ में हेज का इस्तेमाल किया जाता है। दोबारा देखते हैं दोस्तों, जो सिंगुलर होगा उसके साथ में हेज का यूज किया जाएगा और जो प्लूरल होगा दोस्तों उसके साथ में हैव का इस्तेमाल किया जाएगा। हेज है वो सिंगुलर है, हैव है वो प्लूरल है। तो दोस्तों एकदम सिंपल है, आपको पता होगा इसके बारे में। तो आगे है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म का यूज किया जाता है। जो मेन वर्ब है उसकी थर्ड फॉर्म काम में ली जाएगी। तो दोस्तों हेज या हैव प्लस मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाए तो आपको बिल्कुल पता चल जाएगा कि ये टेंस कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। अब प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की जो पहचान है वो शब्दों के आधार पर किस प्रकार की जा सकती है दोस्तों मैं बताऊंगा। पहला है एवर, नेवर, ऑलरेडी। दोस्तों ऑलरेडी और जो लग वो एक होता है ऑलवेज, इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होना। ऑलवेज किसकी है? प्रेजेंट सिंपल में है, जब जबकि ऑलरेडी किसमें है? प्रेजेंट परफेक्ट में है। ऑलरेडी, ऑलरेडी यानी होता है पहले से, ऑलवेज यानी होता है हमेशा। तो दोस्तों जो हमेशा आ रहा है ऑलवेज यानी हमेशा, तो वो सिंपल टेंस में आएगा, प्रेजेंट सिंपल में। जो ऑलरेडी है मतलब पहले से कोई कार्य हो चुका है, जैसे राम खाना पहले से ही खा चुका है। तो दोस्तों ये ऑलरेडी शब्द है, ये किसमें होगा? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में। Just, yet, recently, up to now, up to the present, up till now. दोस्तों केवल टिल नाउ आए तो इसका जो टेंस है अलग हो सकता है, अप टिल नाउ होना चाहिए, up till present, so far, since या फोर प्लस टाइम या लेटली एक्ट। इसकी सबसे बड़ी पहचान है आपको दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है सबके लिए, सिंस या फोर प्लस टाइम। ये तो बहुत बड़ी पहचान है, ज्यादातर शब्दों में या ज्यादातर जो सेंटेंस है इसमें ये आ सकता है, तो आपको ध्यान रखना है, ये भी आ सकता है। और इनके अलावा जो जितने भी आपके सामने ये शब्द है दोस्तों, ये शब्द प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की जो दोस्तों उनकी पहचान करवाते हैं। आगे है दोस्तों एग्जांपल देखें, ही हैज फिनिश्ड। दोस्तों ही है सिंगुलर है, इसलिए जो हेल्पिंग वर्ब है वह भी हैज आएगा, नहीं कि हैव. और हैव हैज के साथ में फिनिश जो वर्ब है इसके साथ में इसकी थर्ड फॉर्म आई है फिनिश्ड। तो दोस्तों हैज के साथ में फिनिश्ड का मतलब है ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। आगे बढ़े तो he has finished his work recently, मतलब हाल ही में उन्होंने इस अपना काम पूरा किया है। तो दोस्तों ये रिसेंटली शब्द आया है, तो रिसेंटली से भी पता लगा सक-, लगा सकते हैं कि जिस वाक्य में रिसेंटली होगा उसका मतलब होगा ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। शी हैज रिटर्न्ड लेटली मतलब देरी से, ये लेटली शब्द है तो दोस्तों इसका मतलब ये भी क्या है, ये सबसे पहचान होती है कि ये कौन सा टेंस है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। Ram has already gone to bed, Ram पहले से बेड पर जा चुका है या बेड पर जाकर सो चुका है। दोस्तों इस प्रकार ऑलरेडी शब्द है, ऑलरेडी और ऑलवेज में आपको कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं होनी है। ऑलरेडी होता है पहले से, मतलब पहले से काम कर चुका है, और ऑलवेज यानी होता है हमेशा, हमेशा का मतलब है प्रेजेंट सिंपल टेंस। इसके अलावा दोस्तों आगे बात करें, इसका एक एग्जाम्पल और है, सी खालिस्तान फूड येट। तो इसका आप सबको पता है कि दोस्तों आपके सामने सेंटेंस है सी फूड येट। दोस्तों मैंने बताया था कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, उसमें येट आ गया है, तो इसका मतलब ये सेंटेंस तो कौन सा है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। अब दोस्तों आप कहोगे कि सी है सिंगुलर है, तो इसके हिसाब से दोस्तों इसका उत्तर ऑप्शन नंबर एक करेक्ट होना चाहिए, हेज कुक्ड, क्योंकि सी के हिसाब से हेज आ गया और वर्ब की थर्ड फॉर्म है वो भी कुक्ड आ गई। लेकिन दोस्तों इसका उत्तर सी क्यों माना है, इसका रीजन क्या है? दोस्तों इसका हिंदी अनुवाद करें हम, she has cooked food yet, yet ये नहीं होता दोस्तों अभी तक, मतलब है उसने उस वह है मतलब स्त्री की बात हो रही है, किसी महिला की बात हो रही है, मतलब उसने अभी तक खाना खाया है, ये सेंटेंस नहीं बन रहा। या इसको हम ये कह सकें उसने अभी तक खाना नहीं खाया है। तो दोस्तों ये जो यट है ये नेगेटिव सेंटेंस में आ रहा है, यट का जहां इस्तेमाल होगा तो दोस्तों वह लगभग नेगेटिव सेंटेंस ही होगा। तो इस प्रकार दोस्तों मैं बताऊं आपको, तो यहां होगा जो हमारा has not cooked, option number तीन करेक्ट हो जाएगा, she has not cooked food, cook, cooked food yet, मतलब उसने अभी तक है वो खाना नहीं पकाया है। दोस्तों इस प्रकार उसने अभी तक खाना नहीं खाया है या अभी तक उसने खाना नहीं पकाया है। कुक क्या होता है दोस्तों पकाना। आगे बात करें नंबर नेक्स्ट अगला एग्जांपल है राम खालिस्तान, हमें विजिट की जो वर्ब है काम में लेनी है, Ram visit the Taj Mahal up to now, up to now मतलब अभी तक, इस समय तक। तो दोस्तों इसमें भी जो हम कहें कि जो राम है दोस्तों जो अप टू नाउ है, अप टू नाउ का मतलब है अभी तक या इस समय तक। राम इस समय तक क्या हुआ है, विजिट, हैज विजिटेड मतलब जा चुका है ताजमहल, राम अभी तक ताजमहल जा चुका है। तो ये भी इसमें जो है इसका अर्थ ऐसे नहीं, नहीं निकल पा रहा है, तो इसका मतलब ये भी क्या है अप टू नाउ, इसमें, इसमें, इसमें भी इस्तेमाल है वो नेगेटिव सेंटेंस हो रहा है, हैज नॉट विजिटेड आएगा कि राम है अभी तक या इस समय तक ताजमहल नहीं जा चुका है, राम है अभी तक या इस समय तक या अभी तक ताजमहल नहीं जा चुका है। तो दोस्तों ये जो कई सेंटेंस है इसमें आपको नेगेटिव सेंस आ रही है, तो दोस्तों जैसे यट हो गया या अप टू नो हो गई, तो दोस्तों इनमें नेगेटिव सेंटेंस है या नेगेटिव सेंस है वो निकलता है। तो इनको, इनमें आपको याद रखना है कि इसमें हेज विजिट नहीं आएगा बल्कि हैज नॉट विजिट आएगा। तो इन चीजों को आपको याद रखना है। आगे बताऊं मैं दोस्तों, यहाँ एक रूल है वो क्या कहता है इनके संबंध में, yet, up till now, up to present, up till present, so far या अप टू नाउ के साथ हमेशा नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंस होना चाहिए। दोस्तों ये जो येट है, येट हमेशा नेगेटिव या इंटरोगेटिव सेंटेंस की पहचान होती है।
नेगेटिव या नेगेटिव इंटरोगेटिव सेंटेंस की पहचान होती है। कौन होती है? Yet, up till now, up to present, up till present, so far, up to now. तो ये शब्द है किसकी पहचान होते हैं? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में भी नेगेटिव या इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस की पहचान होती है। तो दोस्तों आपको ये रूल भी आपको याद करना है, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि आपको जो टेंस है उसकी पहचान किस प्रकार करनी है। एग्जाम में सीधा पूछा जा सकता है, सेंटेंस दे दिया और इसमें पूछ लिया कि इसमें कौन सा सेंटेंस, कौन सा टेंस है इस्तेमाल किया गया है, या खालिस्तान देकर ये पूछ लिया जाता है कि आप इसमें वर्ब का इस्तेमाल कीजिए। तो दोस्तों आपको वर्ब के इस्तेमाल से पहले आपको पता चलना चाहिए कि यह टेंस है वो कौन से रूप में है। तो दोस्तों आपको टेंस का प्रकार समझ में आएगा इन शब्दों को देखकर। अप टू नो है तो दोस्तों आप सबको पता है अप टू नो किसमें होता है, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में होता है। और प्रेजेंट परफेक्ट के भी दोस्तों नेगेटिव और इंटरोगेटिव नेगेटिव सेंटेंस में होता है। दोस्तों आगे बात करें, इसका एक एग्जाम्पल और है, ही खालिस्तान मी ओनली 200 रुपीज येट। दोस्तों इसमें आप देखेंगे कि इसमें भी जो येट शब्द आया है इसमें दोस्तों अलग आया है। अगर वाक्य में दोस्तों केवल ओनली शब्द आ जाए, दोस्तों ओनली शब्द आते ही आप इसको भी मतलब प्रेजेंट परफेक्ट के एफर्मेटिव सेंटेंस में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहां बात हो रही थी दोस्तों, हम ये कह रहे थे कि येट का प्रयोग है, येट या अप टू नो है, इन शब्दों का प्रयोग हम किसमें करते हैं, नेगेटिव सेंटेंस में करते हैं। लेकिन दोस्तों इसका एक अपवाद ये भी है कि अगर वाक्य में ओनली शब्द आ रहा है, ओनली यानी केवल, तो दोस्तों ओनली शब्द आते ही इसका इस्तेमाल हम प्रेजेंट परफेक्ट के सिम जो एफर्मेटिव सेंटेंस है, जो साधारण वाक्य होता है, इसमें भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसीलिए दोस्तों यहाँ ओनली शब्द आ जाने के कारण दोस्तों येट भी आया है लेकिन ओनली भी आ गया है। तो येट है या ऊपर इसके अलावा जो अप टिल now है, जो ये क्रियाएं दी गई है, जो जो ये आपके सामने जो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की पहचान दी गई है, इन शब्दों के साथ में अगर ओनली शब्द आ गया तो दोस्तों आपको क्या करना है, आप नेगेटिव सेंटेंस के अलावा मतलब प्रेजेंट परफेक्ट के एफर्मेटिव सेंटेंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब जो प्रेजेंट परफेक्ट है उसका साधारण वाक्य होगा। तो, तो इस, इसलिए इसी प्रकार दोस्तों ही आया तो हेज सिंगुलर आपकी हेल्पिंग वर्ब होगी और वर्ब की थर्ड थर्ड फॉर्म है गिव, इसकी गिवन हो गई। तो दोस्तों he has given me only two hundred rupees yet. दोस्तों इस प्रकार इस सेंटेंस जो ऑप्शन नंबर एक है वो करेक्ट हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की एक और पहचान है कि यदि सेंटेंस की शुरुआत, सेंटेंस की शुरुआत मतलब किसी वाक्य की शुरुआत है इट दिस या दिस, दिस इज फर्स्ट या दिस इज सेकंड या दिस इज टाइम, इन शब्दों से अगर ये कोई वाक्य शुरू हो रहा है, से शुरू हो रहा रही हो, तो इसके बाद के भाग में हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज किया जाएगा। जैसे इट इज थर्ड, तो दोस्तों इट इज थर्ड आया, इसके लिए it is third time you Khalistan, दोस्तों have come to my home. दोस्तों अगर कोई सेंटेंस है इट इज टाइम या इट इज थर्ड टाइम या इट दिस इज फर्स्ट, मतलब इन शब्दों से अगर कोई सेंटेंस है प्रारंभ होता है तो उसमें आपको प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है उसका इस्तेमाल करना है। दोस्तों आपके सामने मैंने एग्जांपल भी रखा है कि it is third time you Khalistan have come, you की वजह से दोस्तों यहाँ क्या आया है, यू मतलब आपको पता है सेकंड पर्सन है, सेकंड पर्सन में प्लूरल जो हेल्पिंग वर्ब है वो काम आएगी हेज की बजाय हैव. तो दोस्तों हैव कम आ गया क्योंकि कम है वो इसकी थर्ड फॉर्म है, कम C O M come, came second form हो गई और इसकी थर्ड फॉर्म वापस केम हो गई। इस प्रकार हेज हैव कम इसका इस्तेमाल किया जाएगा to my home. Option number B है, इसका करेक्ट हो जाएगा। आगे बात करें, अब है present perfect continuous tense. Present perfect इसको हिंदी में कहते हैं पूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल। यदि कोई भी वाक्य पास्ट में चालू हुआ तथा प्रेजेंट में भी जारी है तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का यूज किया जाएगा। मतलब जैसे कि आज से लगभग दो साल पहले कोई काम शुरू हुआ था और वो कार्य अभी भी चालू है, तो उस स्थिति में दोस्तों प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस का इस्तेमाल किया जाता है। इसकी पहचान क्या है? प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में आई, वी, यू, दे व प्लूरल नाउन के साथ में हेल्पिंग वर्ब के रूप में हैव बीन और तथा ही, सी, इट व सिंगुलर नाउन के साथ में हैज बीन का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों आपको याद रखना है ही, सी, इट और सिंगुलर के साथ में हैज बीन होगा और प्लूरल नाउन के साथ में हैव बीन होगा। तो दोस्तों प्लूरल वर्ब कौन कौन, ये नाउन कौन कौन सी है? आई, वी, यू, दे और इनके अलावा जो प्लूरल नाउन होती है उनको। तो दोस्तों इसके अलावा बात करें इसकी पहचान है वो किस प्रकार से की जा सकती है कि इसमें प्रेजेंट जो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस है उसकी पहचान किस प्रकार करते हैं। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस में मेन वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी का यूज किया जाता है। पहली बात तो क्योंकि कंटिन्यूस है, प्रोग्रेसिव टेंस है, तो प्रोग्रेसिव में हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ में आईएनजी फॉर्म यूज की जाती है। अब जो इसके एडवर्ब है, एडवर्ब के रूप में दोस्तों आपको सबको पता है क्या काम आता है, सिंस या फोर प्लस टाइम। अब दोस्तों देखो यहाँ पॉइंट ऑफ टाइम क्या है और पीरियड ऑफ टाइम क्या है। सिंस का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? सिंस का इस्तेमाल किया जाता है जहां पॉइंट ऑफ टाइम हो, जैसे सिंस 47 से। पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब है उस समय से, जिसमें कहूं कि सो, पिछले सोमवार से, मंगलवार से, या मैं कहूं कि 31 जनवरी से, या कहें 2012 से। तो ये जो पॉइंट ऑफ टाइम है, हमें पॉइंट बता रहे हैं कि उस समय से प्रारंभ होकर, तो दोस्तों उसके लिए सिंस का इस्तेमाल किया जाता है। जैसे सिंस उन्नीस सौ सैंतालीस, सिंस मंडे, सिंस दिवाली। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे फोर है, फोर का यूज किया जाता है, फोर प्लस टाइम है, उसमें दोस्तों आता है पीरियड ऑफ टाइम, मतलब एक निश्चित समय अवधि कि कोई कार्य है वो जैसे कि दो साल से, दो महीने से, दो सप्ताह से, दो दिनों से, या कहें कि जो एक निर्धारित दो घंटे से कह सकते हैं, दो मिनट से कह सकते हैं, बीस सेकंड से कह सकते हैं। इस प्रकार जो पीरियड ऑफ टाइम जिसे हिंदी में कहते हैं एक निश्चित समय अवधि, वहां दोस्तों क्या होता है, इस प्रकार का सेंस है वो कौन, कौन से टेंस की पहचान होती है, प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस की। तो दोस्तों इसमें देखें तो पीरियड ऑफ टाइम में for two years, for two days, for two hours. Example देख लेते हैं दोस्तों। नंबर एक है he has been, he singular noun है इसलिए जो सिंगुलर हेल्पिंग वर्ब, और दोस्तों ये आपके सामने प्रोग्रेसिव जो हमारी वर्ब है वो काम आ रही है। He has been living here, यहाँ सिंस हिज बर्थ, मतलब अपने जन्म से।
जहां दोस्तों पॉइंट ऑफ टाइम आए, अब यहां मैं पॉइंट बता रहा हूं, पॉइंट ऑफ टाइम का मतलब होता है कोई एक निर्धारित बिंदु, कब से, क्या उस समय से, कुछ समय से, जब से उसका जन्म हुआ है तब से वह यहां रह रहा है। मतलब he has been living here since his birth, मतलब वह अपने जन्म से यहां रह रहा है। He has been playing cricket for two hours, मतलब वह प्लेइंग क्रिकेट यानी क्रिकेट खेल रहा है कितने घंटे से, दो घंटे से। इसमें दोस्तों फोर क्यों आया, क्योंकि यहां दो घंटे की अवधि दी गई है। नंबर तीन है he is watching a movie for two hours, he is watching. अगर दोस्तों यहाँ देखो इज वॉचिंग आ गया, और दोस्तों आपको पता है इज के साथ में, इज एम आर के साथ में दोस्तों वर्ब के साथ में अगर आईएनजी फॉर्म है वह प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस की फॉर्म होती है, लेकिन दोस्तों यहाँ निर्धारित तो समय अवधि है वो दी हुई है। अगर समय अवधि दी हुई है तो दोस्तों समय अवधि दिए होने के कारण दोस्तों यहाँ प्रेजेंट कंटिन्यूअस नहीं होगा बल्कि प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस से होगा, क्योंकि यहाँ समय दिया हुआ है और प्रेजेंट कंटिन्यूअस में दोस्तों समय, समय अवधि या पॉइंट ऑफ टाइम है वो दिया हुआ नहीं रहता। नंबर चार है दोस्तों ये जो तीन है ये गलत क्यों हुआ, क्योंकि इसका सेंटेंस ही होगा he has been watching a movie for two hours, मतलब वह, वह चार घंटे से मूवी देख रहा है। तो दोस्तों इस प्रकार हमने आज प्रेजेंट सिंपल जो तो दोस्तों हमने पूरी कोशिश की कि आपको प्रेजेंट सिंपल टेंस, प्रेजेंट जो टेंस है उसको पूरा पढ़ाया जाए। प्रेजेंट सिंपल टेंस के बारे में हमने विस्तृत चर्चा की, प्रेजेंट कंटिन्यूअस, प्रेजेंट परफेक्ट और प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस, इन सब की दोस्तों हमने विस्तार से चर्चा भी की है और इनकी पहचान भी देखी है कि किस टेंस की पहचान है वो किस प्रकार की जा सकती है तथा उनकी पहचान करके उनमें जो सही वर्ब होगी उसका इस्तेमाल या उसका प्रयोग किस प्रकार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसके अलावा जो हमारी एक्सरसाइज फर्स्ट होगी वो हमारी एक्सरसाइज फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, ये हम प्रैक्टिस सिंपल टेस्ट है वो उनकी सीरीज आपके लिए अगला जो वीडियो होगा उसमें लेकर आ रहे हैं। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसको लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलें और आपका जो प्रत्येक कमेंट है वो हमारे प्रोत्साहन को कई गुना बढ़ा देगा और दोस्तों आगे जितने भी वीडियो आएंगे वो और भी इससे भी रोचक होंगे, ये मैं आपसे पूरी वादा करता हूँ। दोस्तों आप लगातार देखिए, अगर आपको इसमें लगता है कि किसी भी प्रकार की कोई जानकारी है वो गलत तथ्य पेश किए जा रहे हैं या इसमें कुछ बदलाव होना चाहिए या कोई सुधार होना चाहिए या जो भी हो, आपको लगता है कि यहाँ इस वीडियो में या इस पढ़ाई में या इस अध्ययन में कुछ कमी है, तो दोस्तों आप अपना सुझाव है कमेंट्स में लिख सकते हैं, आपके कमेंट्स पर जरूर अमल किया जाएगा और दोस्तों आगे का वीडियो इससे भी बेहतर होगा, ये मैं आपसे वादा करता हूँ। दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसके बाद जो भी वीडियो आएगा उसकी जानकारी आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही, फिर से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। प्रेजेंट सिंपल टेस्ट जो या प्रेजेंट टेंस, टेंस है इससे संबंधित जितने भी प्रकार के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं उन पर विस्तार से चर्चा होगी। प्रत्येक जो प्रश्न होगा उसमें यह बताया जाएगा कि इसकी पहचान किस प्रकार होगी तथा इसमें जो उत्तर आ रहा है वो क्यों आ रहा है, दूसरे वाले उत्तर क्यों नहीं आ रहे, मतलब एक हमें वो प्रत्येक प्रश्न का जो विश्लेषण है वो करने वाले हैं। तो दोस्तों आपको प्रश्न से उत्तर निकालने की जो कला है वो आपको हम देखकर ही रहेंगे अगर आप लगातार हमारे साथ बने रहते हैं तो। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत, राम राम साहब।